नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल के आई कि कर्मचारियों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। दोस्तों, न्यू ईयर में कर्मचारियों को मिलेगी और एक गुड न्यूज। 18 महीने के बकाया डीए एरियर पर भी फैसला होगा जल्द। तो दोस्तों, फैसले पर हरी झंडी मिलते ही जनवरी 2021 से रेलवे के ग्यारह दशमलव पाँच छः लाख से अधिक कर्मचारियों को फायदा मिलना शुरू हो जाएगा और सैलरी में इक्यासी सौ रुपये तक का होगा फायदा और एरियर का भी मिलेगा लाभ। तो दोस्तों, हम आपको सब डिटेल में बताएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितनी भी न्यूज आती है उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुँच सके। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों, केंद्रीय कर्मचारी को जल्द एक और खुशखबरी मिलने वाली है। खबर है कि 7thpaycommission के तहत इकतीस प्रतिशत महंगाई भत्ता और महंगाई राहत बढ़ने के बाद केंद्र की मोदी सरकार नए साल से हाउस रेंट अलाउंस की सौगात दे रही है। इसके लिए प्रस्ताव भेजा जा चुका है और तैयारियां भी जोरों शोरों पर है। अगर मंजूरी मिलती है तो इसमें ग्यारह दशमलव पाँच छह लाख से अधिक कर्मचारियों को लाभ मिलेगा और सैलरी में इक्यासी सौ रुपये तक की होगी बढ़ोतरी। दरअसल हाल में ही केंद्र सरकार के महंगाई भत्ता और महंगाई राहत इकतीस प्रतिशत कर एक करोड़ केंद्रीय कर्मचारी और पेंशनरों को खुश कर दिया है। इसका लाभ भी अक्टूबर नवंबर दो हज़ार इक्कीस से ही मिलना शुरू हो जाएगा और कर्मचारियों की सैलरी में अच्छी खासी बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। वहीं अब मीडिया रिपोर्ट के अनुसार मोदी सरकार जल्द ही केंद्रीय कर्मचारी का एक और हाउस रेंट अलाउंस बढ़ाने जा सक जा रही है। यह बढ़ोतरी जनवरी दो हज़ार बाईस में लागू हो सकती है, यानी एक नए साल पर और बड़ी खुशखबरी मिल रही है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक इकतीस प्रतिशत भत्ते के बाद Indian railway technical supervisor association और नेशनल फेडरेशन ऑफ रेलवेमन ने एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस से एच आर ए बढ़ाने की मांग की थी। इसके बाद वित्त मंत्रालय एक प्रस्ताव बनाकर मंजूरी के लिए रेलवे बोर्ड के पास भेज दिया गया है और अब बस मंजूरी का ही इंतजार है। फैसले पर हरी झंडी मिलते ही जनवरी दो हज़ार इक्कीस से रेलवे के ग्यारह दशमलव पाँच छह लाख से अधिक कर्मचारियों को फायदा मिलना शुरू हो जाएगा और सैलरी में इक्यासी सौ रुपये तक का होगा फायदा और एरियर का भी मिलेगा लाभ। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार 7thpaycommission के पे मैट्रिक के मुताबिक हर लेवल के कर्मचारियों के वेतन में अलग-अलग बढ़ोतरी होगी। 7thpaycommission के तहत जब डीए पच्चीस प्रतिशत से अधिक हो जाता है तो एचआरए भी बढ़ जाता है। इसकी दर आठ, सोलह और चौबीस प्रतिशत से बढ़कर नौ, अठारह और सत्ताईस प्रतिशत हो जाएगी। इसके तहत कर्मचारियों को न्यूनतम चौवन सौ रुपये और अधिकतम इक्यासी सौ रुपये महीने का फायदा होगा।
उदाहरण के तौर पर हम आपको समझाते हैं दोस्तों, अगर किसी कर्मचारी का मूल वेतन तीस हज़ार रुपये है तो उसे लगभग चौवन सौ रुपये से लेकर इक्यासी सौ रुपये प्रति माह एच आर ए का लाभ होगा। वही अठारह महीने के अटके डीए एरियर पर भी जल्द फैसला होने की उम्मीद है। हाल में ही नेशनल काउंसिलिंग ऑफ रेलवेमन ने केंद्र सरकार के अनुरोध किया है कि 18 महीने से बकाया डीए एरियर को जल्द बहाल करे और उसकी राशि एक मुक्त होके रूप में दी जाए ताकि कर्मचारियों को बड़ी राहत मिल सके। वैसे मामला पीएम मोदी के पास भी पहुंच चुका है और नए साल से पहले अटके हुए डीए का लाभ मिलेगा। इस संबंध में दिसंबर में एक बैठक भी हो सकती है और अंतिम निर्णय लिया जा सकता है। अगर ऐसा होता है तो कर्मचारियों की सैलरी में दो लाख तक का उछाल देखने को मिलेगा। हालांकि सरकार की तरफ से कोई अभी बयान नहीं आया है। दोस्तों, जो बकाया डीए की सैलरी है उसमें कितनी बढ़ोतरी होगी वो भी हम आपको बताते हैं कि लेवल वन के कर्मचारियों की बात करें तो डीए बकाया ग्यारह हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये से सैंतीस हज़ार रुपये और लेवल तेरह के कर्मचारियों का एक लाख चौवालीस हज़ार दो सौ रुपये से दो लाख अठारह हज़ार दो सौ रुपये के बीच में एरियर दिया जाएगा। अठारह हज़ार मूल वेतन वाले कर्मचारियों को तीन महीने का डीए एरियर ग्यारह हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये मिलेगा और छप्पन हज़ार सैलरी वालों को उनसे तीन महीने का सैंतीस हज़ार पाँच सौ चौवन रुपये का डीए एरियर मिलेगा। इसके अलावा एच आर ए और टी ए समेत अन्य भत्ते भी जोड़े जाएंगे। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।